हमारे हास में और आप लोगों के हास में एक ही फरक है आपके यहाँ जो हास होता है कल्चर की कपड़े उतारने से आपका हास बढ़ता है हमारा हास से कल्चर को कपड़े पहनाने से बढ़ता है तो हमें क्या लोग सुनना चाहते या देखना चाहते वो महतपुर नहीं है क्या सुनना चाहिए ये महतपुर है मैं थोड़ी राष्ट की बात करता हूँ आम आदमी की बात करता हूँ जिंदगी की बात करता हूँ जो जिंदगी से जुड़ी हुई है ये मुबाइल रिकॉर्ड करने रेंड दीजे आज रिकॉर्ड करके कर अपनी लुगाई को हसाओगे मेरे भरोसे ब्या करके लाए थे क्या मर्द के बच्चेों तो अपने भरोसे अपनी लुगाई को हसाओ मेरे भरोसे काय को और आज रिकॉर्ड करके कल देखकर हसोगे इससे बड़ी मुष्टा नहीं हो सकती जिंदगी में आज बैतर जीना सीख जाओगे तो कल अपने आप ही बैतर होता चला जाए बाबा सीटी बजाने की जरुतनी अभी आपका चरित इतना खराब नहीं हो कि आदमी को देखकर आदमी सीटी बजाए यहां पर चार चार पंक्ति देना जाहता हूं जहां तक पत्नी की बात की मन अपनी घराली की खुबसूर्ती के गुन गाये अपने बेटे को इतनी अच्छी सिक्सा दी को दे नहीं सकता और उतनी अच्छी सिक्सा को इतने बुरे ढंग से कोई ले भी नहीं सकता मैंने पत्नी से कही पत्नी जी हाँ जी से डड़ते जी लगा करी बोलते है आपको ज्यादा ड़ लगे तो जो बार जी लगा दो मतलब भी बदल जाएगा फर तो जी जी सारे मतलब बिलकुल संबंद बिलकुल गुचाई उपर पहुच जाएगा पतनी जी, मैं छोरा ने राम बनने की प्रेडना दे दियो हूं, कितनो अच्छो काम कर रियो हूं, गरवाली बोली मैं जानो हूं थे छोरा ने क्यों राम बनानो चाओ हो, अईया दसरत बनके तीन घराली लानो चाओ हो, पती बिचारा अच्छी शिक्षा भी नहीं दे सकता, और इन चार लैनों में घराली कह रही है ए जी थारो दोस्त रमेश अपनी घरवाली से कितनों प्यार करे है थे भी यहां कर सको के मैं बूलो मेरी तो किश्मत ही खुल जावेगी पर पूछ ले रमेश की घराली तियार हो जावेगी और इन चार लेइनों में जब मैं सेर का सिकार करके घर पोँचा इसमें सोचने किया भाई सेर कुई घराली से ज़्यादा खुंखार थोड़ी है तो मैंने पत्नी से कही देख सेर की खाल लायो हो पर आज तो गजबी हो जातो एक मौको ऐसो आयो थो कि सेर मैं नहीं खा जातो गरवाली बोली ऐसो हो जातो तो मैं तो बरबादी हो जाती थारी तो खाल भी कोई काम में कोई नहीं हो ये मर्दों की मार्केट वेल्यू है